दोस्तों अभी हम लोग यहाँ बात करेंगे बिग बैश लीग के मैच नंबर 19 के बारे में, जो कि यहाँ पे खेला जाएगा Brisbane Heat versus Sydney Thunders के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा डीपली बात करने वाले। सबसे पहले बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके कि कौन सी टीम के कितने विनिंग चांसेस इस मैच में यहाँ पे बनने हैं। क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप लोग ये चीज़ वेरीफाई कर लोगे कि कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है तो आपका जो टीम कॉम्बिनेशन है ना वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बनेगा। प्लस आपको जो ट्रम्प प्लेयर चाहिए जो कि फ्रेंड्स आपको इस मैच में क्लीन स्वीप कराने में आपकी हेल्प करेंगे, उनको ढूंढने में आपको काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा। क्योंकि आप लोग देखते हो कि जो टीम विन करती है उसी की तरफ से जो ट्रम्प प्लेयर रहते हैं ना उनके चलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। तो आपको हमेशा जो ट्रम्प प्लेयर है उनको आपको विनिंग टीम की तरफ से पिक करके चलना, चाहे वो बैट्समैन हो चाहे वो बॉलर हो। और आपको मैं इस मैच में भी दो से तीन ऐसे ट्रम्प प्लेयर बताऊंगा जिनकी वजह से फ्रेंड्स आप लोग इस मैच में भी क्लीन स्वीप करने वाले। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा, वीडियो को आपको लास्ट तक जोर से वॉच करना। वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो एक लाइक आप लोग को वीडियो को लास्ट में जाके करना है, ठीक है। और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम को भी आपको ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के कमेंट दोनों जगह मैंने टेलीग्राम का दे रखा, वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स टीम कॉम्बिनेशन की। पहले मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ टीम कॉम्बिनेशन का। अगर आपको फैंटेसी में लॉन्ग टर्म तक आपको यहाँ पे प्रॉफिट करना है तो फ्रेंड्स आपको जो टीम कॉम्बिनेशन है ना उसकी पावर को आपको समझना पड़ेगा। आप लोग देखते हो बहुत बार क्या होता कि पूरे के पूरे जो टीम है ना उनमें कैप्टन वाइस कैप्टन फ्लॉप हो जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद फ्रेंड्स आप लोग विन कर लेते हो। ये कैसे होता है? ये होता टीम कॉम्बिनेशन की वजह से। और टीम कॉम्बिनेशन कैसे बनता है, पहला जो पॉइंट रहता है टीम कॉम्बिनेशन के लिए वो होता है कि आपको फ्रेंड्स विनिंग टीम वेरीफाई करनी होती है, ठीक है। दूसरा फ्रेंड्स आप लोग थोड़ा सा हेड टू हेड बैटल भी देख सकते हो, जिसके बेस पे फ्रेंड्स जो है आपकी जो टीम कॉम्बिनेशन है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा। और भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आपको मैं एक चीज़ बता दूं, फैंटेसी में सिर्फ पाँच से दस ही परसेंट ऐसे लोग हैं जो प्रॉपर प्रॉफिट कर पाते हैं। ये लोग कैसे प्रॉफिट कर पाते हैं? क्योंकि ये टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर वर्क करते हैं। ये लोग फ्रेंड्स और चीज़ें स्टैट्स वगैरह उतना ज़्यादा नहीं देखते हैं, ये लोग टीम कॉम्बिनेशन किस तरीके से बेस्ट बन सकता है, किस तरीके से डिफरेंट बन सकता है, उसके ऊपर ये लोग वर्क करते हैं, ठीक है। तो आपको फ्रेंड्स टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर ही वर्क करना और मैं आपकी पूरी यहाँ पे हेल्प करूंगा। छह से सात सालों का मेरा एक्सपीरियंस है और उसके बेस पर जो मैंने यहाँ पे जाना है कि टीम कॉम्बिनेशन सबसे इंपॉर्टेंट होता है फैंटेसी में। अगर आपका टीम कॉम्बिनेशन अच्छा है तो फ्रेंड्स आप लोग कभी भी लॉस में नहीं रहोगे, इस चीज़ की गारंटी है, ठीक है। तो चलिए सिंपली फ्रेंड्स जो हमारा पहला पॉइंट होता है फैंटेसी में, इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा जो मेरा पहला पॉइंट होता है मैं ये आपको यही बताता हूँ कि कौन सी टीम के कितने विनिंग चांसेस है। तो यहाँ पे जो ब्रिस्बेन हीट की टीम है इनके थर्टी सेवन परसेंट यहाँ पे विनिंग चांसेस बनने इस मैच में। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पे जो सिडनी थंडर्स की टीम है इनके यहाँ पे अगर आप लोग विनिंग चांसेस देखोगे तो इनके जो विनिंग चांसेस है वो यहाँ पे सिक्सटी थ्री परसेंट बनने, ठीक है। क्यों बनने? क्योंकि अगर आप लोग दोनों टीमों का रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो फ्रेंड जो यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट की टीम है ना इन्होंने रिसेंटली चार मुकाबले सीजन में खेले, चार में से सिर्फ एक मुकाबला जीता और तीन मुकाबले इन्होंने हारे। वहीं जो सिडनी थंडर्स की टीम है इन्होंने फ्रेंड्स रिसेंटली इस सीजन में पांच मुकाबले खेले, पांच में से दो मुकाबले जीते, तीन मुकाबले हारे और लास्ट जो मुकाबला जीता था उसे फ्रेंड्स इन्होंने पूरे दस के दस विकेट से जीता था। आप लोग को याद होगा मैथ्यू ग्लिक्स को मैंने टीम में पिक किया था और मैंने आपको ग्रैंड लीग के ऊपर भी बताया था कि ये बंदा कैप्टन के लिए इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ग्रैंड लीग में, और जिनमें भाई लोगों ने ये चीज़ गौर की होगी तो डेफिनेटली ग्रैंड लीग के ऊपर भी आपकी रैंक बहुत अच्छी आएगी, ठीक है। आज भी आपको फ्रेंड्स दो से तीन ऐसे प्लेयर बताऊंगा जो आपको पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बताने वाला, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पे पिच की बात करेंगे तो फ्रेंड्स पिच रहेगा ये करारा ओवल क्वींसलैंड में ये मुकाबला होने वाला, ठीक है। इस सीजन तो इस ग्राउंड पे कोई मैच नहीं हुआ, लेकिन लास्ट सीजन फ्रेंड्स इस ग्राउंड पे तीन मुकाबले हो चुके हैं, ठीक है। पिच थोड़ी सी ये स्लो रहती है अगर आप लोगों ने लास्ट सीजन देखा होगा, और यहाँ पे चेजिंग बहुत अच्छे से होती है। जो तीन मुकाबले हुए थे ना, तीन में से सिर्फ एक मुकाबला बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया था और दो मुकाबले फ्रेंड्स यहाँ पे चेज हुए थे, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो मुकाबले चेज होते हैं ना, बहुत आसानी से चेज होते हैं, बहुत अच्छे से चेज होते हैं। तो जो टीम यहाँ पे फ्रेंड्स थोड़ा सा बॉलिंग फर्स्ट करेगी ना, उसके बॉलर तो आप लोग डेफिनेटली पिक करके चलना, क्योंकि अगर आप लोग को लास्ट सीजन याद होगा तो जो टीम बॉलिंग फर्स्ट करी थी ना, उनके जो बॉलर है दो से तीन विकेट कोई ना कोई हमेशा लेके जा रहा था। तो जो टीम बॉलिंग फर्स्ट करेगी वो आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट इस कंडीशन में होने वाले, ठीक है। यहाँ फ्रेंड्स जो यह विनिंग परसेंटेज है ना, ये थोड़ा सा फ्रेंड्स टॉस के ऊपर भी मैटर करेगा। तो टॉस के बाद जो है मैं फाइनल अपडेट, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम के ऊपर देता हूँ, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि इस टीम में और इस, इस मैच में फ्रेंड्स जो है यहाँ पे टॉस मैटर करने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप लोग ऑन एंड एवरेज स्कोर देखोगे फ्रेंड्स फर्स्ट इनिंग का तो 143 आपको दिखेगा, और सेकंड इनिंग का थोड़ा सा डाउन है, लेकिन friends according to last season यहाँ पे जो सेकंड इनिंग में चेजिंग होती है वो थोड़ा सा ईजी होती है, तो चेजिंग आप लोग यहाँ पे मान सकते हो, ठीक है। लास्ट जो दस मुकाबले इस ग्राउंड पे हुए हैं बिग बैश लीग के, वहाँ पे फ्रेंड्स देखो दस मैचों में बासठ विकेट यहाँ पे पेसर ने पिक किए और तैंतालीस विकेट यहाँ पे स्पिनर ने पिक किए, यानी कि यहाँ पे स्पिनर भी गेम में आते हैं, स्पिनर भी यहाँ पे अच्छे खासे विकेट लेके जाते हैं। तो आप लोग को स्पिनरों को यहाँ पे अंडर रेट नहीं करना है, ठीक है। वेदर आपको पूरी तरह से यहाँ पे क्लियर मिलने वाला, कोई भी चांसेस फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपको बारिश वगैरह के नहीं मिलेंगे, तो मैच आपको पूरा होता हुआ यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सिडनी थंडर्स की जो फ्रेंड्स प्लेइंग इलेवन रहेगी उसकी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो फ्रेंड्स इनकी तरफ से एलेक्स हेल्स और मैथ्यू ग्लिक्स दोनों के दोनों फ्रेंड्स यहाँ पे ओपन करेंगे। लास्ट मैच आपको याद होगा दोनों ने फ्रेंड्स जो है वन साइडेड विन कराया था। फर्स्ट डाउन आपको यहाँ पे जो है रिलो रॉस दिख जाएंगे, फिर एलेक्स रॉस, फिर आपको यहाँ पे डेनियल सैम्स जो कि इनके one of the best allrounder है, फिर आपको फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ओलिवर डेविड्स, फिर आपको यहाँ पे नाथन मैकेंड्रो, फिर आपको यहाँ पे क्रिस ग्रीन और यहाँ पे गुरविंदर संधू। एक चीज आपको बता दो, गुरविंदर संधू का रिकॉर्ड बहुत अच्छा, लास्ट सीजन फ्रेंड्स इस ग्राउंड पे इन्होंने एक मैच में चार विकेट निकाले थे, तो ये आप लोग के लिए इस मैच के लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, इनके ऊपर आप लोग थोड़ा सा फोकस करके चल सकते हो, ठीक है। फिर आपको फ्रेंड्स यहाँ पे उस्मान कादिर दिखेंगे, बहुत अच्छे बॉलर है, अभी भी सिलेक्शन बहुत कम है और ये हमारे लिए एक ट्रंप प्लेयर इस मैच के लिए हो सकते हैं, ठीक है। तो एक जो मेरा ट्रंप प्लेयर रहेगा बॉलिंग सेक्शन से वो यहाँ पे उस्मान कादिर रहेगा। गुरविंदर संधू मुझे लगता है कॉमन पिक रहेगा, लेकिन अगर आप लोग देखोगे इनकी पहले बॉलिंग आती है ना तो गुरविंदर संधू को आप लोग स्मॉल लीग के ऊपर भी कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन आप लोग ट्राई कर सकते हो। ये हमारे अगर कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करते हो आप लोग स्मॉल लीग के ऊपर, तो ये भी एक कैप्टन ट्रंप या फिर वाइस कैप्टन ट्रंप हमारे लिए हो जाएंगे, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे फ्रेंड्स जो है जो ब्रांडन डकेट आपको दिखेंगे, ये भी फ्रेंड्स अच्छे खासे बॉलर है। क्रिस ग्रीन ने भी ठीक ठाक बॉलिंग कराई थी लास्ट सीजन इस पिच पे, तो आप लोग क्रिस ग्रीन के साथ भी यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है। रिसेंट स्टेट अगर आप लोगों को इन प्लेयरों के देखने तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जैसे जो एलेक्स हेल्स है लास्ट मैच खेला था फिफ्टी और जो मैथ्यू ग्लिक्स है दोनों ने फ्रेंड्स लास्ट मैच में फिफ्टी फिफ्टी लगाई थी, तो काफी इंपॉर्टेंट ये दोनों के दोनों आप लोग के लिए हो जाएंगे, ठीक है। इनका अगर आपको कैरियर भी देखना तो यहाँ पे एलेक्स हेल्स का 35 का है BBL में एवरेज, और यहाँ पे जो मैथ्यू ग्लिक्स है इनका भी 21 का, यानी कि दोनों का एवरेज अच्छा है, तो दोनों के साथ आप लोग कोई कॉम्प्रोमाइज यहाँ पे नहीं करना, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स आप लोग ऑलराउंडर सेक्शन में भी जाओगे तो इनके पास डेनियल सैम्स है जो कि लगातार अच्छे विकेट निकालें, प्लस जब जब मौका मिलता है ये फ्रेंड्स बैटिंग भी अच्छी खासी करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे नाथन मैकेंड्रो देखोगे, ये भी लगातार यहाँ पे विकेट निकाले। गुरविंदर संधू ये भी फ्रेंड्स लगातार विकेट निकाले, वैसे इस मैच के लिए स्पेशली ट्रंप रहेंगे। यहाँ पे जो उस्मान कादिर है फ्रेंड्स इन्होंने एक ही मैच खेला, एक विकेट यहाँ पे निकाला, सिलेक्शन बहुत कम है इनका, इसीलिए हमारे पहले ट्रंप इस मैच के लिए होने वाले, ठीक है।
अब यहाँ पे बात करेंगे ब्रिस्बेन हीट की, तो ब्रिस्बेन हीट की तरफ से आपको कॉलिन मुनरो, ब्रैक्स ब्रेनेंट यहाँ पे आपको ओपन करते दिखेंगे, ठीक है। इस मैच में जो मेरा दूसरा प्रेडिक्शन यहाँ पे निकल रहा वो ये निकल रहा कि कॉलिन मुनरो जो है ना, मुझे नहीं लग रहा इस मैच में जो है ज़्यादा कुछ बड़ा स्कोर कर पाएंगे। अंडर ट्वेंटी अंडर थर्टी ये बंदा जा सकता है, मैक्सिमम थर्टी, और मिनिमम यहाँ पे जो है अंडर ट्वेंटी भी ये बंदा जा सकता है। ये फ्रेंड्स जो है मेरा थोड़ा सा गट फील भी है। और जो सामने टीम है यहाँ पे देखोगे आप लोग सिडनी थंडर की, इनकी बॉलिंग अटैक अगर आप लोग यहाँ पे देखिए, Gurvinder Sandhu, Chris Green, Nathan McAndrew और यहाँ पे जो उस्मान कादिर है, इनके सामने मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो जल्दी विकेट गिर सकता वो गिर सकता है यहाँ पे कॉलिन मुनरो का, ठीक है। ग्रैंड लीग खेलो तो एक जो टीम बनाओगे आप लोग उसमें आप लोग कॉलिन मुनरो को ड्रॉप करके चल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फ्रेंड, जो फर्स्ट डाउन मैथ जो है मैथ रेंसो करके एक प्लेयर है, मैं आपको बहुत टाइम से खेल रहा हूँ, ये बंदा बहुत ज़बरदस्त बैटिंग करता, लेकिन अभी तक ये बंदा अपनी टॉप फॉर्म में नहीं है, ठीक है। अगर ये फॉर्म में आता है इस मैच में तो डेफिनेटली आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, आप लोग को इस बंदे को लेके चलना है, ठीक है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे बात करूंगा सैम बिलिंग्स की। लास्ट मैच में प्ले फ्रेंड्स फ्लॉप हो गया था, हमने भी टीम में नहीं पिक किया था और आपको पता है ये बंदा फ्लॉप भी हुआ था। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स जो है रॉस वेस्ली, फिर आपको जेमी पेशन, फिर आपको यहाँ पे जो है जेवियर भी दिख जाएंगे फ्रेंड्स, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे अच्छी बॉलिंग कराते हैं और इस पिच में इनका भी रिकॉर्ड अच्छा खासा, तो ये भी आप लोग का एक ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं। या फिर टीम इनकी जगह पे जेफ बेजली को ले सकती है, ठीक है। इनकी जगह पे हो सकता है या फिर जो जेवियर है इनको फ्रेंड्स रेस्ट दिया जा सकता है, इनकी जगह पे जेफ बेजली ऑलराउंडर सेक्शन में आपको दिख जाएंगे। इन्होंने फ्रेंड्स लास्ट जो सीजन गया था ना उसमें इस पिच पे फ्रेंड्स बंदे ने तीन विकेट निकाले थे, प्लस यहाँ पे बैटिंग से भी कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन किया था। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे जेवियर की जगह पे जेफ बेजली को टीम मौका देती तो वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रहेंगे और आप लोग के लिए गेम चेंजर प्लेयर साबित हो सकते हैं, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे माइकल नेसर है जो कि लगातार अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, माइकल स्कैटी और फ्रेंड्स यहाँ पे जो है माइकल स्वेप्सन एंड यहाँ पे मैथ्यू कुहनेमैन, ठीक है। ये आपको फ्रेंड्स इन दोनों टीमों की जो है प्लेइंग इलेवन दिख जाएगी। अब आपको जो है ब्रिस्बेन हीट का अगर आपको रिसेंट स्टैट्स देखना तो आप लोग वो भी देख सकते हो, इनका BBL कैरियर भी अगर आपको देखना तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। कॉलिन मुनरो का BBL में फ्रेंड्स थर्टी टू का यहाँ पे एवरेज है और जो मैक्स ब्रेंट है इनका भी ट्वेंटी वन है। मैक्स ब्रेंट फ्रेंड्स मुझे लगता है इस मैच के लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, क्योंकि अभी तक ये बंदा भी अपनी टॉप फॉर्म में नहीं आया। इस सीजन देखोगे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, एक भी बड़ी नॉक जो है लास्ट लास्ट सेकंड मैच में थोड़ी सी बड़ी नॉक आई थी, लेकिन लास्ट की तीन मैच जो देखोगे ना आप लोग उनमें फ्रेंड्स ये बंदा पूरी तरह से फ्लॉप हुआ है और मुझे लगता है कहीं ना कहीं गेम चेंजर साबित हो सकता है। लेकिन इनसे जो बेटर प्लेयर मुझे लग रहा है वो जो यहाँ पे मैथ रेंसो लग रहा है, ठीक है। इस बंदे ने फ्रेंड्स अभी तक जो है कुछ खास यहाँ पे नहीं किया, लेकिन ये बंदा बहुत अच्छा प्लेयर है और आप लोग के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, खासकर ग्रैंड लीग के ऊपर। स्मॉल लीग में अगर आप लोग थोड़ा सा इग्नोर भी कर सकते हो या फिर टीम में भी पिक कर लेते हो तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स जैसे मैं बॉलर में कह रहा हूँ कि यहाँ पे जो जेवियर है ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, अभी तक इन्हें विकेट नहीं मिले, लेकिन इस पिच में इन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग कराई है, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स दोनों टीमों की प्लेइंग है, इनके स्टैट्स है। रिसेंट फॉर्म में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। हेड टू हेड बैटल देखोगे फ्रेंड्स दोनों का इक्वल है लास्ट के दस मैचों में। ब्रिस्बेन हीट ने भी पांच मुकाबले जीते और सिडनी थंडर ने भी पांच मुकाबले जीते हैं, यानी कि दोनों टीमें फ्रेंड्स एक दूसरे को बहुत अच्छे से टक्कर देती है। स्मॉल लीग के जो सबसे बेस्ट कैप्टन रहेंगे Daniel Sams, Michael Neser and Alex Hales होने वाले। ग्रैंड लीग में थोड़ा सा Colin Munro, Matthew Gilkes, Rilee Rossouw और फ्रेंड्स एक दो में आपको कैप्टन ऑलरेडी बता चुका हूँ। जैसे जो टीम पहले बॉलिंग कराएगी उसकी तरफ से जो बॉलर है ना उनको आपको कैप्टन ट्राई करना है, ठीक है। तो जो भी टीम फ्रेंड्स यहाँ पे टॉस विन करके बॉलिंग फर्स्ट करेगी उसकी तरफ से जो इंपॉर्टेंट बॉलर है उनको आपको कैप्टन ट्राई करना है, वो आपके ग्रैंड लीग के लिए बहुत से कैप्टन हो जाएंगे, ठीक है।
टीम फ्रेंड जो हमारी अभी के लिए स्मॉल लीग की बन के आई है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कैप्टनसी मैंने डैनियल सैम्स को, वाइस कैप्टनसी माइकल नेसर को यहाँ पे दी है। और आप लोग यहाँ पे देखिए मैंने गुरविंदर संधू को पिक किया जिनका रिकॉर्ड यहाँ पे बहुत अच्छा। उस्मान कादिर जो कि हमारे ट्रंप प्लेयर रहेंगे इस मैच के लिए, इनको मैंने यहाँ पे पिक किया। और जो बैटिंग सेक्शन में आप लोग देखिए एक रिस्क आप लोग ले सकते हो, थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क हो जाएगा कि कॉलिन मुन्नो को ड्रॉप करना, टीम में ले लो आप लोग, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन को ट्राई मत करना, ठीक है। मैथ्यू गिलिक्स के साथ मैं अगेन जा रहा हूँ, आपको पता है जनता अभी भी इनको थोड़ा सा अंडररेट कर रही है, लेकिन इस पिच में इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है। लास्ट जो सीजन गया था वहाँ फ्रेंड जो है अच्छी बैटिंग मैथ्यू गिलिक्स ने इस पिच पे की थी, तो मैं इसीलिए मैथ्यू गिलिक्स के साथ अगेन यहाँ पे जाना प्रीफर करूंगा, ठीक है। तो ये रहेगा फ्रेंड्स आज का एनालिसिस। I hope आपका जो आज का हमारा जो एनालिसिस है ये आपको यहाँ पे पसंद आया होगा। पसंद आया तो यार आप जाके आप लोग एक लाइक कर देना, पहली बार चैनल तक पहुंचे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा आप लोगों को अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।